Things you should know before giving the geometry exam. कल आप लोगों का geometry का एग्ज़ाम है, सो, आपको क्या चीज़ें पता रहनी चाहिए ताकि आपके मार्क्स ना कटे और और अच्छे मार्क्स आए। फर्स्ट थिंग कि आप लोगों का देखो geometry का पेपर है, geometry is all about making the diagrams and the structure and shapes. तो आपको हर क्वेश्चन में डायग्राम बनाना है। अगर वो दो मार्क्स का है तो आप बना लो, अच्छा रहेगा। क्वेश्चन में अगर नहीं बना हुआ है तो आप बनाओगे, ओके, वरना माइट भी अगर आपके थर्टी एट थर्टी नाइन आए तो आपके वो हाफ मार्क्स काट देंगे सिर्फ इसी वजह से कि आपने डायग्राम नहीं बनाया। स्क्वायर तो स्क्वायर बना दो ना, इतना सारा टाइम नहीं लगेगा। तो हमेशा डायग्राम्स बनाओ, ठीक है। डायग्राम्स बनाओगे तो और प्रेजेंटेबल लुक आएगा, और प्रेजेंटेबल लुक आने से आपकी जो टीचर है वो इतना मार्क्स का you know वो नहीं करेगी, ठीक है। तो आपको हमेशा ट्राई करना है कि डायग्राम्स बनाना है, और डायग्राम्स भी किस से बनाना है, पेंसिल से। किस से? पेंसिल से। पेन का यूज़ नहीं करना है डायग्राम बनाते हुए, फाइन। उसके बाद always draw rough figure for a geometric construction. देखो आपका जो चैप्टर नंबर फोर है वो पूरे फोर मार्क्स थ्री मार्क्स का आता ही है, इतने मार्क्स का तो वो पक्का ही आता है। तो अगर आप उसको रफ फिगर नहीं एनालिटिक फिगर बोलते हैं, और रफ फिगर अगर आपने ऐसे ही फालतू में फ्री ड्राइंग कर दिए, फ्री हैंड ड्राइंग करो करोगे तो फिर बहुत डर्टी लुक आएगा। तो इसीलिए आपको पेंसिल से एक पर्टिकुलर एरिया पर छोटा सा सर्कल ट्रायंगल जो भी आएगा आपको बना देना है, और उस पर आपको मेंशन अच्छे से करना है, ठीक है, कितना आप लोग लेबलिंग कैसे कर रहे हो, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका टाइम सेवर है। टाइम मैनेजमेंट के बारे में भी मैं बता रही हूँ इस वीडियो में कि learn the trigonometric table with tips and write it at the last of the page, ठीक है। आपको पहले के दस मिनट जो मिलेंगे ना, in the beginning when you get your answer sheet, मतलब आपको जब आपका आंसर शीट मिल जाएगी ना, दस मिनट पहले आप वो सब बना कर रखो लास्ट पेज पर, ठीक है। उसके बाद practice all the proof sums from the chapter number six from the text book itself. तो आपको क्या करना है, trigonometry के जो भी प्रूफ है, क्वेश्चंस है, सब कुछ हर एक क्वेश्चन आपको करना है, अच्छे से प्रैक्टिस करना है, गो थ्रू करना है, ओके। क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है चांसेस के बोर्ड में आपके टेक्स्ट बुक के ही सम्स दिए जाते हैं, क्योंकि टेक्स्ट बुक के सम ट्वेंटी ट्वेंटी वन है, तो आपको वो अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस कर लिए तो आपका बहुत सही हो जाएगा। तो trigonometry is important, okay. उसके बाद always draw around border around your diagram. इसका मतलब क्या है, तो देखो अगर आपने कुछ बनाया है, जैसे फोर मार्क्स का आपने ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन बनाया है, तो आप क्या करोगे ना, आप बनाने के बाद उसका मतलब काफ़ी स्पेस छोड़कर उसको एक डिब्बे में बंद कर दोगे, समझ में आया, मतलब एक बॉर्डर बना दोगे उसके साइड में, ताकि टीचर को समझ में आए ठीक है ये एकदम परफेक्ट फिगर बना है, यहाँ पे एनालिटिक फिगर है और यहाँ पर मेरा आपका जो डायग्राम है वो ड्रॉ हुआ हुआ है, अच्छे से बॉर्डरिंग करो, बोल्ड बॉर्डरिंग करो और काफ़ी अच्छे से लेबलिंग भी करोगे। लेबलिंग नहीं करोगे, डिग्री के साइन नहीं डालोगे, उसमें ही वही वो हाफ हाफ मार्क्स कट करके ना आपके फोर्टी में से आपके वो थर्टी सेवन कर देगी। अगर आपके फोर्टी भी आने होंगे ना तो यही स्मॉल स्मॉल चीज़ों की वजह से ऐसा हो सकता है। उसके बाद write all the units properly according to the question. अगर आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है सेंटीमीटर तो आपको सेंटीमीटर लिखना है। अगर आपके क्वेश्चन में लिखा है मीटर, वॉल्यूम, एरिया, जो भी है, आपको अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ही यूनिट डालना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप मतलब वॉल्यूम एरिया, एरिया स्क्वायर दिया हुआ है तो आप कुछ और क्यूब डाल रहे हो। वॉल्यूम में आपको क्यूब डालना रहता है, सबको पता है। उसके बाद ऐसी चीज़ें करनी है, ठीक है, मतलब यूनिट्स आपको पक्का ही डालने हैं, ठीक है। आफ्टर दैट अगर यूनिट मेंशन ही नहीं है, मतलब समझ लो लिखा हुआ है कि coin is of three, three बस फाइंड दिस, तो आपको क्या करने का, इफ़ यूनिट अगर मेंशन ही नहीं है आपका, मतलब वॉल्यूम स्क्वायर सेंटीमीटर कुछ भी नहीं, सेंटीमीटर भी नहीं है, तो आप यूनिट लिखोगे। क्या लिखोगे? Unit. For example one unit twenty units ऐसा लिखोगे, ठीक है। छोड़कर मत आना, वन मत लिख कर आना। हाँ पता है क्वेश्चन में नहीं दिया उन लोग ने सेंटीमीटर लिखने का है, क्यूब लिखने का है, क्या लिखने का है, लेकिन आप लिखोगे यूनिट्स अगर मेंशन नहीं है तो। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी चेक किया जाता है ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर सबको समझ में आ गया यहाँ तक की चीज़ें। जो चीज़ें नहीं समझ में आए, कोई डाउट है या कुछ भी क्वेश्चंस पूछना है तो आप लोग पक्का पक्का मुझसे पूछ लो, ठीक है, मैं रिप्लाई देने का ट्राई करूँगी। और यस, सो आपकी स्पेशल हेल्प के लिए मैंने यहाँ पर डाला है hashtag concept series exam special. तो yes, all about this series is कि आप लोगों के लिए एक एक टॉपिक के बारे में मैंने डिस्कशन किया है एक छोटी सी वीडियो में, जिसमें आपका अगर कोई क्वेश्चन, कोई कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो आपको वो बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। मैंने वो एक अलग सी प्लेलिस्ट बना बनाई ही, तो आप लोग उसको जाकर देखो। बीपीटी का मैंने डाला है, फिर मैंने बहुत सारे अलग-अलग, जैसे मैंने सेगमेंट थ्योरम, अभी मैं वो शूट करूँगी, उसकी भी वीडियो अपलोड होगी, ठीक है। तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना इस वीडियो को। और thank you so much for watching this video till the end. Bye, take care and all.